हेलो एवरीवन, आज का chapter photosynthesis in higher plants में कुछ थोड़ा सा मेन पॉइंट्स और बेसिक्स थे कि जैसे difference between C three and C four plants, ये तुम्हें हर एक बुक्स में मिल जाएंगे। बट एक एन सी ई आर टी में जब पूरा चैप्टर है तो पीछे एक टेबल दी हुई है जिसमें तुम्हें मतलब कैरेक्टर्स दिए हुए हैं और C three C four cycle जब पढ़ी है तो उसके कैरेक्टर्स को उनमें चूज़ करने हैं, राइट ऑप्शन को चूज़ करना है। तो कुछ उसके पॉइंट्स ऐसे होते हैं कि बच्चे उनको मतलब नहीं कर पाते, तो इसके लिए मैंने थोड़े से मेन पॉइंट्स डाले हैं। जैसे उसमें कुछ पॉइंट्स हैं कि, अ, सी थ्री साइकिल और सी फोर साइकिल का या C-3 Plants और C4 Plants का डाला हुआ है कि जो C-3 Plants हैं वो occur in all type of plants, जैसे हमारे सराउंडिंग प्लांट है, मान लिया पोमग्रेनेट का है, नीम का है, बेनियन ट्री है, पीपल ट्री है, सब में सी थ्री साइकिल चलती है। पर C4 Plants तो कुछ मेन प्लांट्स के अंदर ही है कि सी फोर साइकिल मैंने तुम्हें पहले ही बताया था, मतलब पहले की वीडियो में ये हो चुका है कि शुगर केन है, मेज़ है, मिलेट्स हैं, सॉर्गम है, कुछ और अदर प्लांट्स है, ट्रीप्लेक्स है, अ, या चीनोपोडियम का है, एमेरेंथस है, इन सब में सी फोर मतलब कुछ सेलेक्टेड प्लांट्स के अंदर ही होगी। एक पॉइंट है कि जब सी थ्री साइकिल चलती है, C four, C3 Plants के अंदर सी थ्री साइकिल चलती है तो केवल मतलब कहने का इनमें केवल सी थ्री साइकिल होगी और C4 Plants के अंदर C four and C three दोनों साइकिल होंगी। एक पॉइंट इसके अंदर है कि इसके अंदर जो सी ओ टू एक्सेप्टर है C-3 Plants के अंदर पहला सी ओ टू एक्सेप्टर होगा वो R U B P, ribulose bisphosphate. और जबकि इनके अंदर क्या होता है कि first C O two acceptor P E P, phosphoenol pyruvate, and second is R U B P, मतलब इनमें डबल कार्बोक्सिलेशन होगा, <clears throat> दो बार कार्बोक्सिलेशन होगा, पहले तो होगा मीजोफिल सेल्स में और दोबारा जो सेकंड टाइम होगा वो किन के अंदर होगा, बंडल शीथ सेल्स में। C-3 Plants की लीव्स कभी भी क्रेन्स एनाटॉमी शो नहीं करती, मतलब वास्कुलर बंडल के सराउंड जो बंडल शीथ होती है उनमें लार्ज नहीं है, स्मॉल बंडल शीथ है। जबकि C4 Plants जितने भी होंगे उनके लीव्स में क्रेन्स एनाटॉमी है, बंडल वास्कुलर बंडल के सराउंड बंडल शीथ है, बंडल शीथ के अंदर भी क्लोरोप्लास्ट है। तो C4 Plants के अंदर क्लोरोप्लास्ट भी टू टाइप के हैं, कौन कौन से, agranal and granal. What is meaning of agranal? Bundle sheath cells के अंदर थाइलेकॉइड थाइलेकॉइड सिंगल पड़े हुए हैं, मतलब अलग-अलग पड़े हुए हैं, वो कंबाइन करके ग्रेनम नहीं बनाते। जबकि मीजोफिल सेल्स के अंदर क्या होगा, थाइलेकॉइड ग्रुप करके क्या बनाएंगे, ग्रेनम। जैसे पहले भी पढ़ रखा है, मान लिया क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है कि ये थाइलेकॉइड है, ग्रुप होके क्या बनाते हैं, ग्रेनम। तो जो बंडल शीथ सेल्स होंगी उनमें सिंगल थाइलेकॉइड थाइलेकॉइड है। पहली वीडियो में क्रेन्स एनाटॉमी का मैं डाल चुकी हूँ।
अब ये तो सब इजी पॉइंट है। एक, एक ये भी दे रखा है कि जो first C O two acceptor R U B P है, हाउ मैनी कार्बन, तो ये फाइव कार्बन, और जबकि इसका पहला C O two acceptor phosphoenol pyruvate ये थ्री कार्बन, और आर यू बी पी जब सेकेंड टाइम कार्बोक्सिलेशन होगा इसमें तो R U B P five carbon. एक क्वेश्चन है कि इसके अंदर C-3 Plants में फर्स्ट जो प्रोडक्ट बनता है, स्टेबल प्रोडक्ट बनता है, वो क्या है? Answer is phosphoglyceric acid. इसमें फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या बनता है? ऑक्सैलोएसिटिक एसिड सी फोर के अंदर। एक है कि जो फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बना phosphoglyceric acid, how many carbon in P G A, तुम्हारा आंसर होगा थ्री कार्बन। इसी वजह से नाम इसका साइकिल का क्या पड़ा था? C-3 साइकिल। और इसमें first stable compound oxaloacetic acid, तो इसलिए, और ऑक्सैलोएसिटिक एसिड फोर कार्बन, तो इसलिए इस साइकिल का नाम पड़ा था सी फोर साइकिल। ठीक है, सबको समझ में आ रहा होगा, कोई मुश्किल काम नहीं है। अब तक सारी वीडियोस में मैंने सब बेसिक से लेकर, स्टार्टिंग से लेकर cyclic photophosphorylation, non cyclic photophosphorylation, Calvin cycle, C four cycle, ये सब, आ, मतलब सारी चीज़ें मैं डाल चुकी हूँ। अब इसमें एक जो सबसे बच्चों को थोड़ा सा टिपिकल पॉइंट होता है, अब जैसे ऑप्टिमम टेम्परेचर फॉर photosynthesis, तो answer is twenty degree to twenty five degree, और इनमें optimum temperature for photosynthesis thirty degree centigrade to forty five degree centigrade. C-3 Plants at low temperature photosynthesis is appreciable, मतलब लो टेम्परेचर, अगर लो टेम्परेचर होगा तो इसमें photosynthesis इज एप्रिशिएबल, और इनमें अगर लो टेम्परेचर होगा तो photosynthesis इज नेग्लिजिबल। ध्यान रखोगे, लो टेम्परेचर पर ये थोड़ा स्टार्ट हो जाती है, पर ये लो टेम्परेचर पर स्टार्ट नहीं होती। Light saturation occur at the, uh, ten to seventy percent of summer sunlight, और light saturation does not occur even at full summer sunlight. जब तक पूरी प्रॉपर समर सनलाइट नहीं होगी तब तक लाइट सैचुरेशन पॉइंट इसमें नहीं बनेगा। C O two compensation point lies between twenty five to hundred P P M, या माइक्रोलीटर में इस तरीके से लिखते हैं। और ये इसमें C O two compensation point lies between zero to ten P P M. तो ये कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो बच्चों को जब टेबल वो क्वेश्चन करने बैठते हैं, उनको मतलब उसके अंदर राइट ऑप्शन भरते हैं, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं वो हो नहीं पाता। अब इसमें there is single carbon assimilation, mesophyll इसमें दोनों में होता है। इसके बाद मैंने जो थोड़े से पॉइंट्स ये दिए हैं कि यहाँ पर बार बार आ रहा है C O two compensation point, light compensation point, light saturation point, वो चीज़ डेफिनेशन क्या है, वो चीज़ मैंने यहाँ डाली है। C O two compensation point, when C O two concentration is reduced there comes a point at which illuminated plant, illuminated plant का मतलब जहाँ जिस पर लाइट पड़ रही है, Illuminated plant parts stop absorbing CO2. ध्यान से देखो क्या है, when CO2 concentration is reduced there comes a point at which illuminated plant parts stop absorbing CO2 from their environment, called CO2 compensation point और threshold value. ठीक है, at this value CO2 fixed in photosynthesis is equal to CO2 evolved in respiration. मतलब एक तरीके से कंपनसेशन कर रहा है, कंपनसेट कि CO2 की वैल्यू जो photosynthesis के अंदर, मतलब जो CO2 fixed हो रही है और CO2 evolve हो रही है रेस्पिरेशन में, वो इक्वल है, compensation point. Light compensation point, there is a point in light intensity where there is no gaseous exchange in photosynthesis is called light compensation point. मतलब उस ऐसे लाइट सैचुरेशन जहां पर कोई गैसियस एक्सचेंज CO2 और O2 का हो ही नहीं रहा है, तो उसको क्या बोलोगे, लाइट कंपनसेशन पॉइंट। एक बार और देखो, there is a point in light intensity where there is no gaseous exchange in photosynthesis. ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, photosynthesis is called light compensation point. मतलब कोई एक्सचेंज ना तो CO2 आ रही है ना O2 निकल रही है, तो वो क्या क्या लाएगा, light compensation point. Light saturation point, the light intensity at which a plant can achieve maximum amount of photosynthesis. मतलब light saturation point, the light intensity at which a plant can achieve maximum amount of photosynthesis is called light saturation point. अगर इस पॉइंट से ज़्यादा तुम इंक्रीज कर दोगे तो photosynthesis की रेट डिक्रीज होने लगेगी। ठीक है, तो यहाँ पर यही सब चीज़ें। अब इसमें जो नेक्स्ट पार्ट आता है कि फैक्टर्स अफेक्टिंग photosynthesis, उनमें यही सब चीज़ें आएंगी। तो इसके अंदर है अगला factors, factors affecting photosynthesis. Factors affecting photosynthesis, इसके लिए सबसे पहले तो तुम्हें पढ़ना है three cardinal points. Three cardinal points, three cardinal points क्या होते हैं? Minimum point, optimum point, maximum point. मतलब जहाँ पर या ये लाइट एक तरीके से रेट ऑफ photosynthesis हो गया, और कोई भी यहाँ पर फैक्टर ले लो, लाइट इंटेंसिटी ले लो, CO2 कंपन्स मतलब CO2 concentration ले लो, तो एक पॉइंट जहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट होती है इसको बोलते हैं मिनिमम पॉइंट।
और जहां पर प्रोसेस मैक्सिमम, ध्यान रखना, प्रोसेस मैक्सिमम, तो वो पॉइंट होगा, ये मिनिमम पॉइंट, ये पॉइंट होगा ऑप्टिमम, ऑप्टिमम पॉइंट। और जहां जाकर प्रोसेस स्टॉप, वो क्या होगा, मैक्सिमम पॉइंट, मैक्सिमम पॉइंट। यहाँ पर होगा प्रोसेस स्टॉप, यहाँ पर प्रोसेस क्या होगी, स्टार्ट। कोई भी प्रोसेस, ये थ्री कार्डिनल पॉइंट्स हैं। तो पहले इन थ्री कार्डिनल पॉइंट्स को पढ़ते थे, पर एक साइंटिस्ट थे F F Blackman, F F Blackman, इन्होंने एक रूल दिया, एक लॉ दिया, Blackman's, Blackman's law of limiting factor, Blackman's law of limiting factor. Blackman's law of limiting factor क्या है कि व्हेन ए प्रोसेस, कोई भी एक ब्लैकमैन्स लॉ ऑफ, मतलब Blackman's law of limiting factor क्या है कि अगर कोई भी प्रोसेस, यहाँ पर प्रोसेस हम Photosynthesis की पढ़ रहे हैं, कि कोई भी एक प्रोसेस जब एक से ज़्यादा फैक्टर से अफेक्टेड होती है, अब जैसे मान लो Photosynthesis की है, सी ओ टू कंसंट्रेशन पर भी अफेक्टेड है, लाइट पर, टेम्परेचर है, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन एटमॉस्फेयर में कितना है, उसको हम काउंट, काउंट नहीं करते हैं, पर वो सब डिपेंड करते हैं, मतलब वो सब फैक्टर्स इस पर, लाइट जो Photosynthesis की प्रोसेस है, सारे फैक्टर्स उसको फेवर में हैं। तो कहने का मतलब है कि when a process is affected by many factor, the rate of photosynthesis is limited by या limiting by that factor in which changes are minimum. अगर कोई भी प्रोसेस एक से ज़्यादा फैक्टर से अफेक्टेड हो रही है तो उस प्रोसेस की रेट लिमिटिंग जब होगी जिस फैक्टर में चेंजेस मिनिमम हो रहे हैं। अब जैसे मान लिया मैं तुमसे यहाँ पर ये कहूँ कि ये सी ओ टू कंसंट्रेशन तुमने ले लिया है, सी ओ टू कंसंट्रेशन है यहाँ पर, और लाइट इंटेंसिटी, सॉरी, ये लाइट इंटेंसिटी को अगर बढ़ा रहे हो, ये लाइट इंटेंसिटी, इंटेंसिटी, इधर rate of photosynthesis, rate of photosynthesis, और ये यहाँ पर जो इन्होंने लिया है ये सी ओ टू, मतलब पूरा जो ये दिखा रखा है ये सी ओ टू का, CO2। तो CO2 तो लिमिटिंग है भाई, CO2 तो यहाँ पर लिमिटिंग है ये, और लाइट इंटेंसिटी, पहले लाइट इंटेंसिटी इतनी है तो CO2 क्योंकि लिमिटेड है तो प्रोसेस लिमिटिंग हो गई। फिर इसके बाद थोड़ा सा और लाइट इंटेंसिटी को बढ़ाया तो प्रोसेस जो रेट ऑफ photosynthesis इंक्रीज हुई, पर CO2 क्योंकि लिमिट है, CO2 में तो कोई चेंज नहीं कर रहे, तो फिर लिमिटिंग हो गई। फिर लाइट इंटेंसिटी को बढ़ाया पर CO2 limiting है, फिर लिमिटिंग हो गई। तो Blackman's law of limiting factor क्या है कि कोई भी अगर एक प्रोसेस है और एक से ज़्यादा फैक्टर से अफेक्ट हो रही है तो उस प्रोसेस की रेट उस फैक्टर्स के थ्रू लिमिटिंग होगी जिसमें चेंजेस मिनिमम है या जो मिनिमम अमाउंट में प्रेजेंट है। दूसरी तरीके से ये भी कह सकते हो जो मिनिमम अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है। तो ऐसे जो मतलब लाइट सॉरी photosynthesis की जो प्रोसेस है इसमें टू टाइप के फैक्टर्स अफेक्टिंग कर रहे हैं। एक तो होता है फैक्टर्स में एक्सटर्नल फैक्टर, एक तो होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स और एक होते हैं इंटरनल फैक्टर्स। एक्सटर्नल फैक्टर्स में light, light, temperature, CO2 concentration, CO2 concentration, O2 concentration, water, polluting agents, कि क्या क्या अगर मान लिया पॉल्यूटिंग एजेंट्स हैं, लीफ की सरफेस पर बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है या धूल मिट्टी मतलब धूल मिट्टी जमी हुई है, तो rate of photosynthesis reduced. Light के केस में कि मैंने तुम्हें जो अभी ये डिफरेंस के point, light intensity, light compensation point सारा, तो वो लाइट में है कि लाइट इंटेंसिटी और लाइट की क्वालिटी क्या क्या होती है, कैसे इफेक्ट डालती है। तो अब मैंने बताया कि अगर बहुत ज़्यादा लो लाइट इंटेंसिटी होगी तो C-3 Plants के अंदर सी थ्री साइकिल जो है वो अप्रिशिएबल होगी, पर उसके अंदर तो नेग्लिजिबल है। ऐसे ही लाइट का अगर मान लिया कलर की देखें क्वालिटी, ब्लू लाइट है या रेड लाइट है, तो बहुत सारे विबग्योर फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन में जो सेवन कलर्स होते हैं तो उसमें maximum photosynthesis occurs in blue light and then मतलब blue and red light. Temperature, temperature का भी अगर C-4 Plants है तो टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, c3 Plants है तो टेम्परेचर कम चाहिए, तो टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है। अब लाइट रिएक्शन जो होती हैं उसमें टेम्परेचर का इतना इफेक्ट नहीं होता जितनी कि डार्क रिएक्शन में। टेम्परेचर का जो इफेक्ट होता है वो डार्क रिएक्शन में होता है। CO2 concentration point, CO2 के अमाउंट तुम्हें मालूम है एटमॉस्फेयर में पॉइंट जीरो थ्री परसेंट मतलब point zero three six percent या थ्री सिक्सटी पी पी एम होता है।
तो अगर इस कंसंट्रेशन को इंक्रीज करें तो पहले तो रेट ऑफ photosynthesis इंक्रीज होगा, फिर उसके बाद डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो ये मैंने सी ओ पॉइंट्स बताए रखे हैं, तुम लोगों को अभी पॉइंट्स बताए थे। O two concentration, O two concentration का क्या मतलब है कि अगर एटमॉस्फेयर में ओ टू की कंसंट्रेशन सी ओ टू की कंसंट्रेशन से ज़्यादा हो जाती है तो C-3 Plants के केस में क्या होता है कि यहाँ पर फोटो रेस्पिरेशन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि रिबिस्को है, और रिबिस्को एंजाइम जो होता है अगर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है सी ओ टू से तो ऑक्सीजनेज वाला जो पार्ट है रिबुलोज बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज, तो ये पार्ट एक्टिव होगा और ये ऑक्सीजनेशन की प्रोसेस करके फोटो रेस्पिरेशन करने लगेगा। पर कई बार ऐसा होता है, एक डेफिनेशन आती है कि when oxygen concentration is increase in atmosphere the rate of photosynthesis in atmosphere the rate of photosynthesis is decreased. तो इसको बोलते हैं वारबर्ग इफेक्ट। क्या बोलेंगे? वारबर्ग इफेक्ट। किसी भी प्लांट्स के लिए, चाहे वो C-3 Plants है या C4 Plants, किसी के लिए भी होता है कि अगर ओ, मतलब ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन एटमॉस्फेयर में सी ओ टू से बढ़ गई है तो रेट ऑफ photosynthesis जो होगी वो डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, वाटर, अगर वाटर डेफिशिएंट सॉइल है तो rate of photosynthesis decrease, pollution का मैं बता ही चुकी हूँ। इंटरनल फैक्टर में क्लोरोफिल, कि क्लोरोफिल अगर लीफ के पास है, प्रॉपर क्लोरोफिल है, रेट ऑफ photosynthesis मैक्सिमम। पर तुम देखते हो कुछ लीव्स ऐसी होती है जैसे क्रोटन की लीफ है, क्रोटन की लीफ वेरीगेटेड लीफ होती है, कहीं कहीं येलो पैचेज हैं, ब्राउन पैचेज हैं, तो जहाँ पर येलो और ब्राउन पैचेज होंगे वहाँ photosynthesis होगा ही नहीं। ग्रीन पार्ट जहाँ होगा वहाँ photosynthesis होगा। एक इसके अंदर है age of leaf, age of leaf, leaf की जब स्टार्टिंग में एक छोटी सी लीफ ये बनती है, धीरे धीरे लीफ बड़ी हुई ये, और जब अपनी मैच्योरिटी पर पहुंची, जब तक rate of photosynthesis increasing, rate of small leaf से लेकर जब अपनी मैच्योरिटी तक पहुंचेगी तब रेट ऑफ photosynthesis मतलब मैक्सिमम। पर जब जैसे ही एजिंग, सेनिसेंस, लीफ येलोइश पड़ने लगेंगी, रेट ऑफ photosynthesis डिक्रीज। कुछ केमिकल्स ऐसे होते हैं वो रेट ऑफ photosynthesis को डिक्रीज कर देते हैं, या फिर स्टोमेटा का है, जैसे कुछ फाइटो हार्मोन्स भी हैं। फाइटो हार्मोन्स, फाइटो हार्मोन्स में दो हार्मोन हैं, एक तो साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन हार्मोन, एक जिब्रेलिन। इनकी वजह से जब ये अगर ये रिलीज हो रहे हैं तो इनकी वजह से रेट ऑफ photosynthesis इंक्रीज होगा। पर एक हार्मोन है abscisic acid, A B A, abscisic acid, अगर एब्सिसिक एसिड ये प्लांट्स के अंदर ज़्यादा रिलीज हो रहा है तब रेट ऑफ photosynthesis डिक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि एब्सिसिक एसिड की वजह से स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा फैक्टर्स अफेक्टिंग photosynthesis, कुछ मेन पॉइंट्स थे, difference between C3 and C4 plants. इस वीडियो में बस इतना ही, अब आगे का नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है बेटा, ओके, थैंक यू।